हिंदुस्तान में इससे कभी खराब दिन हो ही नहीं सकता है जो परसों ये दिन रहा। देश का अगर सबसे लुच्चा मुख्यमंत्री कोई हुआ है तो उसका नाम है नीतीश कुमार। ये हम नहीं कहे हैं, ये हम नहीं कहे हैं, उन्हीं का जो लवकुश है, जो कुश समाज से आते हैं, वही लोग कहे हैं। अभी उनका लड़का उनके कैबिनेट में मंत्री हैं, जो कि एक सप्ताह पाँच दिन पहले अध्यक्ष महोदय को अंगुली दिखाए थे। उस समय ये लोग काहे नहीं भौंक रहा था? ये पक्ष वाले लोग जो है कि बोलते हैं कि मैं परती फाड़ी गई। अरे परती कब नहीं फाड़ी गई है? लोकसभा जो है वहाँ फाड़ी गई है, वहाँ फेंका गया है अध्यक्ष के मुंह पर। बाहरी पुलिस माने पर्सनल पर्सनल गुंडा सादे वर्दी में बुला करके और जो है कि पत्रकार और हमारे विधायक और जो लेडीज विधायक हैं उनको कैसे बेइज्जत किया है, वो सारा फुटवेज आ गया है। क्योंकि हम लोग बाबा परशुराम का हम लोग का आशीर्वाद है, समझ गए। और हम लोग का डरने वाला खून इस जिस्म में नहीं है, समझ गए ना। कौन रसूखदार कोची गुंडा, गुंडा उसमें है, वो लोग कैसे बोलता है, वो लोग धमकी उस, उसका पाठशाला का क्या पढ़ाई है सो नहीं देख रहे हैं आप, हैं? ठोका ठोकी करता है उसका विधायक। हमारा विधायक बोला ठोका ठोकी, क्या मुहा मुही सामने फरिया लेते हैं, रहेगा मीडिया वाला सब, कौन जीतता है देख लेते हैं, किसमें कितना है दम।
नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं और मैं आपके साथ रंजन सिंह। जिस तरह से विधानसभा में घटनाएं घटी है, विधायकों को लात घूंसे से पीटा गया है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए आज Anant Singh के हनुमान और राजद के प्रदेश प्रवक्ता भी हैं, उनसे बात करेंगे कि जिस तरह से ये घटना घटी है इसको किस तरीके से देखना चाहिए। ये जो घटना घटी है विधानसभा के अंदर, किस तरह से देखते हैं आप इसको?
इससे हिंदुस्तान में इससे कभी खराब दिन हो ही नहीं सकता है जो परसों ये दिन रहा, इससे खराब दिन है ये नहीं है। हम एगो बात आप ही पूछ रहे हैं तो हम आपको हम बता देते हैं एगो बात। देश का अगर सबसे लुच्चा मुख्यमंत्री कोई हुआ है तो उसका नाम है नीतीश कुमार। देश का अगर सबसे झूठा मुख्यमंत्री कोई हुआ है तो उसका नाम है नीतीश कुमार। ये हम नहीं कहे हैं, ये हम नहीं कहे हैं, उन्हीं का जो लवकुश है, जो कुश समाज से आते हैं, वही लोग कहे हैं। याद करें नीतीश कुमार, कौन बोले हैं ये बात कि देश का सबसे लुच्चा मुख्यमंत्री कोई है तो उसका नाम है नीतीश कुमार। अभी उनका लड़का उनके कैबिनेट में मंत्री हैं, जो कि एक सप्ताह पाँच दिन पहले अध्यक्ष महोदय को अंगुली दिखाए थे। उस समय ये लोग काहे नहीं भौंक रहा था? उस समय सबका कहाँ भौंकनी चला गया था जो ऐसे करके अध्यक्ष जी को बेइज्जत किया गया था? कोई नहीं कुछ बोला था जी। और आज जनता का आवाज़ उठाता है, हमारे प्रतिपक्ष के नेता युवाओं का आवाज़ उठाते हैं, मजदूरों का आवाज़ उठाते हैं, शिक्षकों का आवाज़ उठाते हैं, तो लाठी डंडा बरसाया जाता है, जबरदस्ती किया जाता है। बी, ये विपक्ष, ये पक्ष वाले लोग जो है कि बोलते हैं कि परती फाड़ी गई। अरे परती कब नहीं फाड़ी गई है? लोकसभा जो है वहाँ फाड़ी गई है, वहाँ फेंका गया है अध्यक्ष के मुंह पर, तो क्या हुआ? अरे तो ये तो विरोध जताना हुआ, ये आज कोई पहली बार हुआ है क्या? हैं? मगर हाँ, इतिहास में, भारत के इतिहास में ये पहली बार हुआ है कि बाहरी पुलिस माने पर्सनल पर्सनल गुंडा सादे वर्दी में बुला करके और जो है कि पत्रकार और हमारे विधायक और जो लेडीज विधायक हैं उनको कैसे बेइज्जत किया है, वो सारा फुटवेज आ गया है। नीतीश कुमार जी, आप क्या हैं और नहीं हैं ये सारा दुनिया जानता है। और आप अपने जो जितने भौं भौं है ना, जो भौं भौं करता है वो लोग को समझा दीजिए, नहीं तो किसी के परिवार और किसी के दूसरे चीज़ के बारे में इंटरफेयर करेगा तो हमरे पास ऐसा ऐसा चीज़ है कि हम शुरू करेंगे तो नंगा कर देंगे हम, क्योंकि मेरा भी नाम Bantu Singh है और हम अनंत बाबू के हनुमान हैं, समझ गए? हम लोग डरते नहीं हैं और कभी ना डरे हैं, क्योंकि हम लोग बाबा परशुराम का हम लोग का आशीर्वाद है, समझ गए? और हम लोग का डरने वाला खून इस जिस्म में नहीं है, समझ गए ना? तो ज़्यादा जितना आती है उतना में रहिए। और हम लोग को डराने का ये पांच को गुंडा जो आप पाले हैं प्रशासन में, वो गुंडा कुछ काम नहीं करेगा, समझ गए ना? और हम उन लोग को भी बता देना चाहते हैं फिर से एक बार आपके चैनल के माध्यम से कि सरकार सबकी आती जाती है, समझ गए ना? काम कीजिए, जनता के भलाई में सोचिए। क्या हम लोग अपना स्वार्थ के लिए कर रहे हैं कि जनता के लिए कर रहे हैं? और जनता का आवाज़ उठाएंगे तो आप लाठी से पिटिए पिटिएगा। कितना आपके लाठी में दम है ये भी हम लोग देखना चाहते हैं।
जेडीयू कह रही है कि जिस तरह से जो घटनाएं घटी है और नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने कहा है कि जो गुंडे पाले हैं, तो जेडीयू का कहना है कि जो खुद रसूखदार हैं वो गुंडे की बात कर रहे हैं।
कौन रसूखदार कोची गुंडा? गुंडा उसमें है, वो लोग कैसे बोलता है, वो लोग धमकी उस, उसका पाठशाला का क्या पढ़ाई है सो नहीं देख रहे हैं आप? हैं? ठोका ठोकी करता है उसका विधायक। हमने विधायक बोला ठोका ठोकी, ठोक देंगे, पांच गो राइफल लेके चलना, हैं, लाठा लाठी, हमरा विधायक बोले हैं। अरे उन लोग तो बेशरम है, उन लोग क्या कखनी क्या बोलेगा कोई उन लोग का आता पता नहीं है। हम तो बोलबे किए हैं, क्या मुहा मुही सामने फरिया लेते हैं, रहेगा मीडिया वाला सब, कौन जीतता है देख लेते हैं, किसमें कितना है दम, आ जाओ हिम्मत है तो। तो ऐसे ही खाली बोल देना, भौं भौं भौंक देना, काहे कि मालिक आदेश देगा कि लियो तो भौंकना शुरू कर दिए हैं। ये है, ये सब संस्कार इधर नहीं है, सब संस्कार जो है तुम ही लोग में पाया जाता है। कौन कौन अपना क्या करता है परिवार और ये सब चीज़ में, ये सब बोलवाइए नहीं, इतना संस्कार नहीं है। मगर हाँ एक बात बता देते हैं, किसी के मुंह में उंगली मत कीजिए, ज़्यादा ज़्यादा उंगली कीजिएगा फेरा में पड़ जाइएगा।
आज, आज सुबह में गोपालगंज में एक 28 वर्ष की युवती को जला दिया गया है।
गोपालगंज में, बेगूसराय में, आरा में हत्या, बेगूसराय में हत्या, कहाँ क्या नहीं हो रहा, इस पर क्यों नहीं? ये लोग भ्रमित करना चाह रहे हैं। जो पक्ष के लोग हैं, जो सरकार में बैठे हुए हैं, इस सब पर कोई इस सब चीज़ नहीं बोलते हैं। ये लोग जो है सो कि भ्रमित करना चाहते हैं, जनता को भ्रमित किए हैं अभी तक ये लोग बोल बोल के यही सब बात। हत्या पर क्यों नहीं बोलते हैं? कितना हत्या हो रहा है, कितना बलात्कार हो रहा है, हैं? बालिका गृह कांड इसके सरकार में इससे शर्मा घटना कभी हो सकती है क्या पूरे देश में? ज्यादा हमसे नहीं बोलवाइए।
आगे की रणनीति क्या होगी? आखिरी सवाल।
अब आगे आगे की रणनीति जो है सो कि हमारे जैसा नेता तय करेंगे, हमारा जनता तय करेगा, उस रणनीति पर हम लोग चलेंगे।
तो आपने सुना कि किस तरह से, जिस तरह से बात कर ले कि जो विधानसभा में जो घटना घटी है, उन्होंने बताया कि जो घटना है वो कितना शर्मसार है और उन्होंने स्पष्ट रूप से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को भी चेतावनी दी है। बने News4Nation के साथ, नमस्कार।